Hello guys, welcome back, welcome to my channel. तो अभी तक Sweta kitchen को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ जाकर Sweta kitchen को सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट कर, टोटल फ्री है। तो आज हम आप लोगों के लेकर आए हैं खीर। तो बहुत तरह से आप लोग खीर बनाकर खाओगे, लेकिन एक बार इस तरह से खीर बना के ज़रूर खा लीजिएगा। इसे उंगली भी आप चाट जाइएगा, इतना टेस्टी खीर बन के रेडी होता है। तो यहाँ पर हम दो किलो दूध लिए हैं। तो यहाँ पर काउ मिल्क हम का इस्तेमाल किए क्योंकि मेरे घर में काउ मिल्क आता है। आप लोग फुल क्रीम दूध ले लीजिएगा। तो यहाँ पर बासमती चावल हम यहाँ पर लिए हैं, डेढ़ सौ ग्राम लिए। दो किलो दूध में हमारे डेढ़ सौ ग्राम चावल डाले हैं। तो चावल को बीस से पच्चीस मिनट पहले फूलने डाल दीजिएगा। तो यहाँ पर बीस मिनट पहले हम फूल चावल को फुला लिए। इसको अच्छे से थोड़ा सा मसल लेंगे, इसे चावल के टुकड़े टुकड़े में हो जाना चाहिए। दूध में अच्छे से उबाल आने के बाद ही हम यहाँ पर हम चावल डालेंगे। तो दूध में अच्छे से उबाल आ चुका है, उसके बाद यहाँ पर हम चावल डाल देंगे। और चावल डालने के बाद यहाँ पे हम मिक्स कर लेंगे। दूध में चावल डालेंगे तो एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। अगर मिक्स नहीं कीजिएगा तो चावल जाके नीचे चिपक सकता है। तो यहाँ पे हम गैस पे मीडियम फ्लेम पर रखे थे और यहाँ पे बीस से पच्चीस मिनट हो चुका है, चावल अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। फ्लेम हम लो कर दिए। गैस पे हम पैन चढ़ाया है, उसमें हम वन टेबल स्पून घी डाले हैं और इसमें हम बादाम डालेंगे। तो फाइन चॉप करके हम बादाम डालेंगे। तो ड्राई फ्रूट अपने पसंद के अनुसार जो भी इच्छा हो, काजू, पिस्ता, बादाम या किशमिश भी डाल सकते हैं। तो हल्का सा रोस्ट होने के बाद यहाँ पे हम काजू डालेंगे। तो यहाँ पे हम काजू और बादाम ही डाले हैं। अच्छे से इसको भून लेंगे, ज़्यादा हमको ब्राउन नहीं करना, कलर ज़्यादा चेंज नहीं करना, बस क्रिस्पी होना है। सभी को भून कर निकाल लेंगे प्लेट में। इसी पैन में हम यहाँ पे चीनी डालेंगे। तो मीठा अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते थे। यहाँ पे दो किलो दूध में एक कप के लगभग चीनी डाला जाता है, लेकिन अब हाफ कप हम आप चीनी डालें क्योंकि हम मीठा कम खाते हैं, इसलिए हमेशा हम जो भी कुछ बनाते हैं तो चीनी का मात्रा बहुत कम देते हैं। तो चीनी आप लोग मीठा खाते हैं तो यहाँ पे एक कप के लगभग चीनी डालिएगा यहाँ पे। तो अच्छे से चीनी को मेल्ट कर लेंगे। चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो यहाँ पर तो चीनी को हम कैरमल बना लिए हैं। तो देखिए एकदम लिक्विड फॉर्म में ये कैरमल बन के रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे हम एक से दो चम्मच पानी डालेंगे, धीरे धीरे पानी डालेंगे हाथ को बचाकर। हो चुका है। अब यहाँ पे दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करके एकदम लिक्विड हल्का सा फॉर्म बन जाएंगे। पानी देते समय आप अपना हाथ को बचा के रखिएगा, नहीं तो छींटा आपके हाथ में भी पड़ सकता है। तो ये देखिए अच्छे से लिक्विड फॉर्म में हो चुका है। अब इसे हम डालेंगे खीर में। इससे डालने से क्या होता है, खीर का टेस्ट एकदम चेंज हो जाता है और फ्लेवर इसका एकदम इन्हेंस हो जाता है। तो जब भी आप खीर बनाएं तो एक बार इस तरह से भी खीर बनाकर टेस्ट कीजिएगा। अगर आप लोगों को यह खीर का टेस्ट अच्छा लगा तो प्लीज़ आप जाकर मुझे कमेंट जरूर कर सकते हैं। अब यहाँ पर इलायची पाउडर डालेंगे और यहाँ पर भुना हुआ ड्राई फ्रूट डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप ज़्यादा गाढ़ा बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे लो फ्लेम पर थोड़ा देर और रख सकते हैं। तो मेरे घर में किसी को ज़्यादा गाढ़ा पसंद नहीं है तो हम यहाँ पे हम हल्का सा लिक्विड फॉर्म में ही रखे हैं। गैस को ऑफ कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए हम डेकोरेशन कर लिए हैं। इतना टेस्टी और यमी खीर लग रहा था। हल्का सा अभी खीर गर्म है। अब इस जगह पे यहाँ पे थोड़ा सा केसर डाल देंगे और थोड़ा देर इसी तरह छोड़ने से क्या होता है, केसर का फ्लेवर और कलर आ जाता है। क्योंकि हम पूरे खीर में नहीं डाले थे केसर, क्योंकि मेरी बेटी को केसर का फ्लेवर अच्छा नहीं लगता है, इसलिए हम बस आप लोगों को डेकोरेशन के लिए समय ही यहाँ पर केसर डालें। अगर आप लोग केसर खाना चाहते हो तो खीर बनाने समय ही केसर डाल दीजिए। कैरमलाइज खीर का लुत्फ़ उठाइए और मुझे प्यारा प्यारा कमेंट कीजिए। Thank you for watching, bye bye.